Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt. Indian history की सीरीज़ में आज हम देखेंगे खिलजी डायनेस्टी का पार्ट टू। इस सीरीज़ के फर्स्ट पार्ट में हमने जाना था कैसे सेटअप हुई थी खिलजी डायनेस्टी। साथ ही हमने जाना था जलालुद्दीन खिलजी के रूल के बारे में और हमने देखा था कैसे अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत का तख्त अपने हाथ में ले लिया था। अगर आपने वो लेक्चर अभी तक नहीं देखा है तो इट इज़ रिक्वेस्टेड कि आप उसको एक बार देख लें ताकि कंटिन्यूटी में ये टॉपिक आपको समझ में आ पाए। आइए अब जानते हैं हम अलाउद्दीन खिलजी के एक्सपीडिशंस के बारे में। अलाउद्दीन खिलजी एक इंपीरियलिस्टिक किंग थे और वो पूरी दुनिया को जीतना चाहते थे और इसी कारण से अलाउद्दीन खिलजी को सिकंदर सनी या सेकंड सिकंदर के नाम से भी जाना जाता है। सबसे पहले की गई थी गुजरात एक्सपीडिशन इन 1299। गुजरात पर चढ़ाई की गई थी अगेंस्ट राजा राजकिरण बघेला, जिसको इस लड़ाई में हरा दिया गया था। और इसी कैंपेन के दौरान खिलजी ने एक्वायर किया था मलिक काफूर को, जो कि एक ट्रांससेक्सुअल था और इसे हज़ारे दिनारी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि अलाउद्दीन ने इसे हज़ार दिनार देकर खरीदा था। आगे चलकर मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी का one of the most trustable general बना था। इसके बाद की गई थी रणथंभौर एक्सपीडिशन इन 1301 अगेंस्ट राजा हमीर देव। इस लड़ाई के दौरान नुसरत खान, जो कि अलाउद्दीन खिलजी के एक इम्पॉर्टेंट जनरल थे, वो मारे गए थे। इसके बाद की गई थी चित्तौड़ एक्सपीडिशन इन 1303 अगेंस्ट राणा रतन सिंह। इस लड़ाई को जीतने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ की कमान अपने बेटे खिजरा खान को दे दी थी, जिसके नाम पर चित्तौड़ का नाम बदलकर कर दिया गया था खिजराबाद। इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया था देवागिरी में। देवागिरी के राजा थे रामचंद्र देव यादव। आइए अब जानते हैं अलाउद्दीन खिलजी के एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के बारे में। अलाउद्दीन खिलजी बिलीव करता था डिवाइन राइट्स थ्योरी पर। डिवाइन राइट्स थ्योरी के हिसाब से राजा भगवान का ही एक प्रतिबिंब है और भगवान के द्वारा ही अपॉइंट किया गया है। अलाउद्दीन खिलजी ने रिलीजन और पॉलिटिक्स को हमेशा सेपरेट रखा और उसने कई स्टेप्स लिए ताकि रिबेलियंस ना हो पाएँ, जैसे उसने मैट्रिमोनियल अलायंसेज नोबल्स के बीच में नहीं होने दिए। नोबल्स को मॉनिटर करने के लिए उसने स्पाइस अपॉइंट किए थे। सीक्रेट गैदरिंग्स को रोका गया था और उलेमास को एडमिनिस्ट्रेशन में कभी भी इंटरफेयर नहीं करने दिया गया था। अलाउद्दीन खिलजी ने कई मार्केट रिफॉर्म्स भी किए थे। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सिपाहियों को कैश में पे करना स्टार्ट किया था और क्योंकि सिपाहियों की तनख्वाह कम थी, इसीलिए अलाउद्दीन खिलजी के मेन फोकस में रहा मार्केट प्राइसेस को कंट्रोल करना। अलाउद्दीन खिलजी ने इसके लिए एक इंटेलिजेंस नेटवर्क क्रिएट किया था ताकि ब्लैक मार्केटिंग और होर्डिंग को कंट्रोल किया जा सके। आइए अब जानते हैं अलाउद्दीन खिलजी के मिलिट्री रिफॉर्म्स। अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत बड़ी और बहुत पावरफुल आर्मी मेंटेन की थी और इन्हीं को कंट्रोल करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने इंट्रोड्यूस किया था सिस्टम ऑफ हॉर्स ब्रांडिंग, जिसको दाग के नाम से जाना जाता है। इनफैक्ट चेहरा एंड दाग सिस्टम अलाउद्दीन खिलजी की ही इनोवेशन है।
जहाँ चेहरा एक detail description of every soldier देता है और दाग ब्रांडिंग ऑफ हॉर्स को कहते हैं। अलाउद्दीन खिलजी पहले सुल्तान थे जिसने लार्ज परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी को मेंटेन किया था और सोल्जर्स को कैश में पे किया था। आइए अब जानते हैं अलाउद्दीन खिलजी के लैंड रेवेन्यू रिफॉर्म्स। अलाउद्दीन खिलजी ने इस्टेब्लिश किया था एक separate revenue agency with the name of Diwan Mushkraj. Alauddin ने एक साइंटिफिक मेथड डिवाइस किया था for the measuring of land and calculating of land revenue. Revenue fix किया गया था हाफ ऑफ द प्रोडक्शन और ये बेस्ड होता था on the land under cultivation. Alauddin Khilji history का फर्स्ट ऐसा रूलर था जिसने लैंड रेवेन्यू को कैश में फिक्स किया था। और ये तो हम आपको बता ही चुके हैं कि सोल्जर्स को भी वो कैश में ही पे करता था। आइए अब जानते हैं आर्ट और कल्चर के बारे में भी। अलाउद्दीन खिलजी एक अनपढ़ था, लेकिन वो सपोर्टर था आर्ट एंड एजुकेशन का। अमीर खुसरो और मीर हसन दलवी उसके कोर्ट में प्रेजेंट थे। अलाउद्दीन खिलजी ने ही सिटी ऑफ सीरी स्टैब्लिश की थी और कुतुब मीनार के पास जमायत खाना मस्जिद भी स्टैब्लिश की थी। अलाउद्दीन खिलजी ने ही कंस्ट्रक्ट करवाया था अलाई दरवाज़ा नियर निज़ामुद्दीन औलियाज दरगाह। अलाउद्दीन खिलजी ने ही कुतुब मीनार के पास अलाई मीनार बनाना भी स्टार्ट किया था, लेकिन he was not able to finish it. आइए अब जानते हैं मंगोल अटैक के बारे में जो अलाउद्दीन खिलजी के पीरियड में हुए थे। अलाउद्दीन खिलजी के कार्यकाल से पहले मंगोल्स ने इंडिया पर अटैक किए थे, लेकिन इससे पहले मंगोल्स अटैक करते थे सिर्फ लूटने के इरादे से, और अब अलाउद्दीन खिलजी के कार्यकाल में मंगोल अटैक कर रहे थे अपना एम्पायर को एक्सपैंड करने के लिए। अलाउद्दीन खिलजी के रूल के टाइम पर मंगोल्स ने सेवन अटैक किए थे, बट इन सभी सेवन अटैक्स में अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोल्स को हराया था। यहाँ पे ये बात जान लें कि मंगोल्स सेंट्रल एशिया की एक नोमैडिक ट्राइब है। अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोल थ्रेट को कंट्रोल करने के लिए अडॉप्ट की थी बालबन की ब्लड एंड आयरन स्ट्रेटजी। इस स्ट्रेटजी के अंतर्गत उसने कंस्ट्रक्ट करवाई थी एक प्रोटेक्टिव वॉल अराउंड दिल्ली और रेनोवेट किए थे सभी पुराने फोर्ट्स जहां से मंगोल आ सकते थे। इन सभी रेनोवेटेड फोर्ट्स में उसने इस्टेब्लिश किए थे experienced commanders. North west frontier को डिफेंड करने के लिए उसने इस्टेब्लिश की थी एक परमानेंट एंड डिस्टिंक्ट आर्मी, और इन्हीं सब कारणों से मंगोल कभी भी अलाउद्दीन खिलजी को नहीं हरा पाए। तो दोस्तों, ये थी हमारी कवरेज रिगार्डिंग खिलजी डायनेस्टी। अगर ये लेक्चर आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.